विदेशी बजारों में तेजी के रुख के बीच देश के तेल तिलन बजार में बुद्वार को सर्सो तेल, सोयबीन तेल तिलन और बिनौला तेल की कीमतों में सुधार धर्ज हुआ बाकी तेल तिलनों के भाफ पूर्व स्तर पर बने रहे बजार सूतरों का कहना है कि मलेशिय एक्सचेंज में लगवग दो प्रतिशत की तेजी रही जिब की शिकागो एक्सचेंज में फिलाल एक प्रतिशत की तेजी उन्होंने कहा है कि शिकागो एक्षेंज के तेज होने से सोयवीन तेल तिलन के भाफ मजबूत बंद हुए इस तेजी का असर सोया तेल और बिनौला तेल जैसे हलके तेलों पर दिखाई दिया और इन तेलों के भाफ भी मजबूत हो गए आपको बता दें कि जाड़े में पामुलीन और सीपियों की मांग कमजोर रहती है क्योंकि इसे हाड ओयल माना जाता है जो जाड़े के मौसम में जम जाते हैं सूतरों का कहना है कि देश में आयात शुलक में कमी किये जाने के बाद मलेशिया में तेलों के भाफ बड़ा दिये गए है उनका कहना है कि देश की मंडियों में बुद्वार को सोयवीन की आवग घट कर तीन लाख बोरी से कम रह गई इससे भी सोयवीन में सुधार आया है उनका क्याना है कि समानने कारुबार के बीच सर्सो दाना के भाव पूर्ववत बने रहे जबकि सोयवीन तेल के भाव मजबूत होने से सर्सो तेल और बिनौला तेल जैसे हलके तेलों के भाव भी मजबूत हो गए वोंफली सहीत बाकी तेल तिलन के भाव पूर्षतर पर बने रहे बाकी तेल जहीं में पूर्षतर पर बने वрастर पहे चारी तेल मीत